हे गाइस, आज दिखाएंगे आपको luminous inverter charging light जो है बंद हो चुका है और इस प्रॉब्लम को किस तरह ठीक करें। तो ये देखिए दोस्तों, ये है हमारे पास लुमिनस का इन्वर्टर। शुरू से हम इस इन्वर्टर को लगा के चेक कराएंगे, डिटेल में दिखाएंगे आपको। ये देखिए बैटरी कनेक्शन हो चुके हैं, यहाँ पे स्विच को ऑन करेंगे तो ये देखिए दोस्तों, हमारा जो इको मोड का इंडिकेशन जो है हमारा चल चुका है। और यहाँ पे अब हम इन्वर्टर की वायरिंग की वायर लगाएंगे, ये देखिए, और यहाँ पे लाइट जो है इन्वर्टर की चल रही है और यहाँ पे डायरेक्ट लगा चुक लगी थी। और यहाँ पे अब हमने ये देखिए सॉकेट के अंदर वायर लगा दी है और वहाँ पे ये देखिए यहाँ पे इन्वर्टर को अब हम ऑन करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने इन्वर्टर को ऑन कर दिया है और यहाँ पे हमारे जो तीनों इंडिकेशन हैं वो चलने शुरू हो गए हैं। और पहला जो इंडिकेशन है मेंस का इंडिकेशन है और जो दूसरे वाला है वो चार्जिंग का इंडिकेशन है और जो तीसरे वाला है वो इको मोड का इंडिकेशन है। तो दोस्तों आपको हम डिटेल में समझाते हैं किस तरह उस प्रॉब्लम को सही करना है। तो ये देखिए दोस्तों, तो चलिए अभी हम आपको टाइम नोट कराते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा टाइम हो चुका है पाँच बज के बारह मिनट हो चुके हैं। थोड़ा गैप लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, पाँच बज के अट्ठतीस मिनट हो चुके हैं। तो चलिए हम इन्वर्टर के पास चलते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा जो चार्जिंग का इंडिकेशन बंद हो चुका है। ये देखिए मेंस का इंडिकेशन चल रहा है और जो बीच वाला चार्जिंग का इंडिकेशन है ये देखिए दूसरे नंबर पे, ये देखिए ये बंद हो चुका है और इको मोड पे चल रहा है। तो दोस्तों ये बैटरी को फुल चार्ज कर चुका है, इसलिए इसने इंडिकेशन जो है बंद कर दिया है ऑटोमेटिकली। फिर से लाइट जाएगी, फिर से बैटरी डाउन होगी, फिर से ये लाइट आके फिर इसको इस लाइट को चलाएगा और फिर से ये चार्जिंग करना शुरू कर देगा। तो दोस्तों इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए हमारे।